आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी MATHS, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
नमस्कार, स्वागत है आपका Doubtnut पर। हमारा प्रश्न है, केंद्र O वाले वृत्त में AB जीवा है जिसकी लंबाई 10 सेंटीमीटर है। बिंदु A और B पर खींची गई स्पर्श रेखाएँ वृत्त के बाहर बिंदु P पर प्रतिच्छेदित करती हैं। यदि OP बराबर दो गुणे OA है तो AP की लंबाई सेंटीमीटर में ज्ञात करें। चार विकल्प दिए गए हैं और इस प्रश्न को करते हैं हल। यहाँ पर इस प्रश्न को समझते हैं एक चित्र के माध्यम से। एक वृत्त है जिसका केंद्र O है, वृत्त का केंद्र O है और इसके अंदर एक जीवा है AB। ये जीवा हो गई AB। अब दो स्पर्श रेखाएँ बना यहाँ से बनाते हैं जो A और B को स्पर्श करेंगी। जहाँ पर ये स्पर्श रेखाएँ मिल रही हैं ये बिंदु है P, ये वाला बिंदु हो गया P। और तो यहाँ से हम कह सकते हैं PA बराबर होगा PB के। अब इस केंद्र को मिलाया A से और B से, OA बराबर होगा त्रिज्या के, R मान लेते हैं, और OP दिया गया है दो गुना है OA के। O से लेकर P तक ये दूरी है दो आर के बराबर। ये कोण 90 डिग्री है, 90 के सामने आर, 90 के सामने टू आर है और यहाँ पर ये आर है। तो यहाँ पर साइन प्रमेय लगाएँगे तो ये कोण आ जाएगा 30 डिग्री का और ये कोण भी 30 डिग्री का हो जाएगा। ये पूरा कोण 60 डिग्री है। और बात करें इसकी और इसकी, तो AP बराबर होगा PB के, तो यहाँ से ये दोनों कोण भी आपस में बराबर होंगे, यानी कि कोण PAB 60 डिग्री और कोण PBA भी हो जाएगा 60 डिग्री। तो यहाँ से हम कह सकते हैं इसके सभी कोण 60 डिग्री के हैं, तो यहाँ पर इसकी सभी भुजाएँ एक समान होंगी, यानी कि AP की लंबाई बराबर होगी AB के और ये बराबर होगी PB के। अब AB की लंबाई दी गई है 10 सेंटीमीटर, तो ये हो जाएगा 10 सेंटीमीटर।
दस सेंटीमीटर हो जाएगी यहाँ से ए बी, पी बी और ए पी की लंबाई। हमसे पूछी गई थी ए पी की लंबाई जो कि आ चुकी है दस सेंटीमीटर। अब चयन करते हैं सही विकल्प का, तो यहाँ पर ये पहला विकल्प है दस सेंटीमीटर। तो धन्यवाद, मिलते हैं अब नए प्रश्न के साथ।
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।